यह सोच बिल्कुल गलत है क्योंकि शिक्षा का मतलब यह नहीं पूरा वीडियो देखने के लिए यूटूब चैनल को सब्सक्रेब करें शिक्षा के बारे में कुछ विचार सुनाओंगा हम सब लोग चैनते हैं कि हमारे जीवन में शिक्षा का महत्वा शुरू से रहा है इसलिए स्वामी वेक अनन जी ने लिखा है हमें ऐशी शिक्षा चाहिए जिससे चरित्र का निर्मार हो मन की शक्ती बड़े बुद्धी का विकास हो और मनुष्य अपने पेरो पर खड़ा हो सगी दोस्तों शिक्षा के बगर मनुष्य एक पशो समान है हमारे देश में शिक्षा प्रात करने के लिए बहुत सा स्कूल और कॉलेज है और सरकार की तरफ से उच्षा के लिए अलग-अलग यूनिवर्स्ती का भी नेमान किया गया है लेकिन आज कल चन्द लोगों ने शिक्षा को वैपार बना रखा है और आम आदमे शिक्षा से वंचित हो रहा है आज हमारे देश के महान लोगों ने बहुत तरह की हासिल की है उन्होंने अपने देश का नाम रोशन किया है अगर इसमें कई मेत्वा पुरन कारण है तो वो है उनको दी जाने वाली उच्षित सिक्षा जैसे हमारे पूर्वर राष्ट्य पती श्री अब्दुल कलाम जी जो गरीब घर से थे लेकिन उन्होंने पढ़ाई की और पढ़ाई के मेत्वा को समत्ते वे अपना पुरा ध्यामन अपनी पढ़ाई पर दिया और उनके लगातर किये गए प्रेयसों से उन्होंने बहुत सारे आविशकार किये अगर यह सब वो कर पाई तो इसमें सबसे बड़ा योगतान शिक्षा का है शिक्षा के बगए इंसान कुछ भी खास नहीं कर पाता शिक्षा जिन्गी के हर एक शेत्रम में तो पुनण है कुछ लोग ऐसा सोते हैं कि मुझे अच्छी शिक्षा प्राप्त नहीं करनी क्योंकि मुझे कोई नोकरी थोड़ी न करनी है लेकिन ये सोच बिल्कुल गलत है क्योंकि शिक्षा का मतलब यह नहीं कि शिक्षा प्राप्त करके अच्छी नोकरी करे बल्कि शिक्षा का उदेश आपको गनान प्रदान करना है जिससे आप किसी भी सेत्र में उन्नाती कर सके इसलिए दोस्तों जब तक शिक्षा का मतलब नोकरी पाना होगा तब तक समाज में नोकरी पैदाओंगे मालिक नहीं हमारे जीवन में शिक्षिक होना बहुत चरूरी है इसलिए हमारा देश आगे बड़ेगा समाज आगे बड़ेगा इसलिए दोस्तों पड़ेगा इंडिया तभी बड़ेगा इंडिया धन्यवाब